प्यारे विद्यार्थियों, नवंबर 2021 में राजस्थान राज्य द्वारा आयोजित NMMS की परीक्षा के प्रश्न पत्र के हिंदी भाग के प्रश्नों को हल करेंगे। आशा है आपको ये वीडियो पसंद आएगा। नमक मिर्च लगाना मुहावरे का अर्थ किसी बात को खूब बढ़ा चढ़ाकर कहना। निम्नलिखित में से आँख का पर्यायवाची नहीं है। नयन आँख का पर्यायवाची है, चक्षु भी है, लोचन भी है, तो यहाँ नभ आँख का पर्यायवाची नहीं है। निम्नलिखित में से श्याम का विलोम शब्द क्या होगा? श्याम का अर्थ होता है काला, तो यहाँ श्याम का विलोम शब्द श्वेत होगा। अतिथि शब्द में उपसर्ग है, अ उपसर्ग है और तिथि इसमें मूल शब्द है। काला घोड़ा दौड़ रहा है वाक्य में रेखांकित पद है, तो यहाँ काला शब्द रेखांकित है, तो ये रेखांकित पद विशेषण है। वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध शब्द कौन सा है? वर्तनी की दृष्टि से उज्जवल शब्द भी शुद्ध है, आवश्यकता भी शुद्ध है, ईश्वर भी शुद्ध है, तो यहाँ विकल्प एक वाला जो शब्द है वो अशुद्ध है। भारतीय शब्द में प्रत्यय है, इसमें विकल्प तीन वाला जो शब्द है वो प्रत्यय है और भारत इसमें मूल शब्द है। दोपहर से पहले के समय को पूर्वाह्न कहते हैं। ऋतुराज किस ऋतु को कहा जाता है? ऋतुराज वसंत ऋतु को कहा जाता है। लव और कुश की माता का नाम सीता था।
बस की यात्रा पाठ के लेखक का नाम हरिशंकर परसाई। आदिवासियों का कुंभ किस मेले को कहा जाता है? बेणेश्वर मेले को कहा जाता है। शरणागत की रक्षा करने वाले महान शासक राणा हम्मीर कहाँ के शासक थे? राणा हम्मीर रणथंभौर के शासक थे। चेतावनी से चुंगटया किसकी कृति है? केसरी सिंह बारहठ की रचना है। किसकी दीन दशा देखकर श्री कृष्ण के नेत्रों से आँसू बहने लगे? सुदामा की दीन दशा देखकर श्री कृष्ण के नेत्रों से आँसू बहने लगे। उपयुक्त गद्यांश में किस पर्वतमाला की आत्मकथा के बारे में बताया गया है? अरावली पर्वतमाला की आत्मकथा के बारे में बताया गया है। अडावल किस भाषा का शब्द है? अडावल राजस्थानी भाषा का शब्द है अडावल। अरावली का नाम आर्यन वैली किसने दिया? अरावली का नाम आर्यन वैली अंग्रेजों ने दिया। दक्षिण से उत्तर तक अरावली की लंबाई कितनी है? छह सौ बानवे किलोमीटर। अरावली का भौतिक स्वरूप कितने भागों में विभाजित है? तीन भागों में विभाजित है। प्रस्तुत कविता के रचयिता कौन है? प्रस्तुत कविता के रचयिता सूर्यकांत त्रिपाठी निराला हैं। प्रस्तुत कविता के माध्यम से कवि क्या दिखाना चाहता है? उत्साह दिखाना चाहता है। बसंत के लिए प्रयुक्त विशेषण मृदुल। निद्रित कलियाँ किसे कहा गया है? आलसी लोगों को निद्रित कलियाँ कहा गया है। मन को हरने वाले के लिए एक वाक्यांश मनोहर, मन को हरने वाला। आशा है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। धन्यवाद।